स्टूडेंट्स, मैं अंकित शर्मा अपने यूट्यूब चैनल Physics Guru पर आपका स्वागत करता हूं। देखिए टीजीटी साइंस की क्लास, देखिए काफ़ी दिन से आपकी क्लास नहीं, काफ़ी दिन क्या यार, दो दिन, एक दिन नवरात्रि था और एक दिन मैं संडे क्लास ऑफ ही रखता हूँ, दो दिन क्लास ऑफ थी। तो आज की क्लास मैंने सोची आपका कॉन्फिडेंस लेवल थोड़ा सा इंक्रीज़ कर देते हैं, क्योंकि बच्चे काफ़ी परेशान हैं, भैया टीजीटी में होगा या नहीं होगा। अब आप देखिए टीजीटी का पेपर कैसे आता है, हलवा, बस आपको खाना है जाकर। कैसे, ये देखिए मैं जो है जो पेपर मिला मैं उसके कुछ वो लाया हूँ, देखो क्लियर नहीं है लेकिन मैं बोल दूंगा आपको समझ में आएगा। जैसे ये रहा प्रशिक्षित स्नातक चयन परीक्षा, ट्रेंड ग्रेजुएट टीचर टीजीटी 2013 की। देखो परीक्षा कब हुई थी, 15 फरवरी 2015 में। अभी 16 वाला पेपर भी है मेरे पास, 11 वाला भी है, मैं सबका डिस्कशन करूंगा। आज पहला आपको एक इसका ओवरव्यू दे देता हूं, आपको पेपर का लेवल पता चलेगा, लेवल क्या आता है, बिल्कुल हलवा लेवल है, टुच्चा लेवल है। देखो इसमें केमिस्ट्री फिजिक्स दोनों मिक्स है, मैं दिखाता हूँ धीरे धीरे। देखो 90 केजी पानी से कितना ऑक्सीजन प्राप्त कर सकते हैं, 90 केजी पानी से कितना ऑक्सीजन। देखो पानी को क्या लिखते हैं, H two O, H, H को क्या लिखते हैं, वन एच वन, यानी कि इसका एटॉमिक नंबर वन होता है, तो दो का कितना हो गया दो, ऑक्सीजन का सोलह होता है तो कितना हो गया अट्ठारह। ये लिखा हुआ है एच टू ओ का आणविक भार कितना है, मॉलिक्यूलर वेट एटीन, अट्ठारह ग्राम। देखो एच टू ओ में टोटल कितना है अट्ठारह, अट्ठारह कितना ऑक्सीजन दे रहा सोलह, एच टू ओ में ऑक्सीजन तो सोलह ही है, तो एक कितना देगा सिक्सटीन अपॉन एटीन। उसने क्या पूछा है, नब्बे के जी पानी से इतने इंटू नब्बे के जी निकालना है, तो अट्ठारह पंजे नब्बे, सोलह पंजे अस्सी। ऐसे समझो यार, बीस बनाना फोर्टी रुपए के हैं, तो एक बनाना कितने का, फोर्टी अपॉन ट्वेंटी, तो एच टू ओ का एटीन है, एटीन में कितना ऑक्सीजन है सोलह, तो एक में कितना ऑक्सीजन होगा सोलह बटे एटीन, अट्ठारह। मुझे किस में निकालना है, नब्बे में निकालना है, तो गुना नब्बे नहीं कर दूंगा क्या? बताओ क्या क्वेश्चन था, हलवा क्वेश्चन था ये रहा एट्टी के जी, ए ऑप्शन, बच्चों वाला एकदम थर्ड क्लास। एम्पलीफायर, भाई आप पढ़ते तो आए हो यार, transistor N P N common emitter base में हमारा क्या चलता है, एम्पलीफायर चलता है। जिसे नहीं पता कराऊंगा, सब कराऊंगा। एम्पलीफायर एक ट्रांजिस्टर है बच्चों, ठीक है। देखो आपका दो टाइप का होता है, एनपीएन और पीएनपी। इनमें भी बेहतर कौन सा है, एनपीएन, क्योंकि एन का मतलब है निगेटिव, यानी कि इसमें इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा होते हैं, और पी का मतलब है पी में प्रोटॉन्स ज़्यादा होते हैं और इलेक्ट्रॉन और प्रोटॉन के कंपैरिजन में प्रोटॉन हल्के होते हैं, ये चार्ज कैरी अच्छा करते हैं। तो इस वजह से अगर एनपीएन और पीएनपी में भी चॉइस करें तो एनपीएन ज़्यादा बेटर है। अभी बता देंगे। ओजोन ऑक्सीजन के कितने परमाणु, यार ओजोन ओ थ्री नहीं होता, सबको पता है। तो तीन परमाणुओं से बताओ, अभी तक तीन क्वेश्चन आए, कुछ था क्या इनमें? आप खामोखा घबराते हो, भैया हमसे होगा, हमसे होगा, हमसे होगा, अरे यार सबसे होगा, क्यों घबरा रहे हो? जो द्विध्रुव आघूर्ण प्रदर्शित नहीं करते, द्विध्रुव आघूर्ण क्या होता है पता है? P बराबर Q into two A, याद है? केमिस्ट्री प्लस फिजिक्स मिक्स है। एक तो हमने दो चार्ज लेते हैं, एक तरफ प्लस क्यू रख देते हैं, एक तरफ माइनस क्यू, कुछ याद है? देखो यहाँ इसका वो दिया हुआ है सॉल्यूशन, ये रहा, देख लो ध्यान से देखना। रेखीय अणु, समतल त्रिकोणीय अणु, वर्गाकार अणु और चतुष्फलकीय अणु में सभी ध्रुवीय बंध समान हो तो उनका द्विध्रुव आघूर्ण शून्य होता है। जैसे हम करें C O two, C O two कैसे बनता है आपका? ऐसी तो बनता है स्ट्रक्चर। तो ये एक लाइन में नहीं हो गया, जो लाइन में हो उसे रेखीय बोलते हैं, रेखीय बोलते हैं। और अगर C S C O three की जगह हम एस ओ थ्री ले लें तो इसमें ओ दो इधर, दो इधर और एक ओ ऊपर, तो तीन हो गए ना, ये त्रिकोण अणु, त्रिकोण अणु। अगर हम सी सी एल फोर की बात करते हैं, सी सी एल फोर की, तो एक सी एल इधर, एक सी एल इधर, एक सी एल इधर, एक सी एल इधर, चार, तो एक दूसरे को कैंसिल आउट करके द्विध्रुव आघूर्ण कितना हो जाता है? शून्य। निकालना सिखाऊंगा जब केमिस्ट्री चलेगी, घबराओ मत। देखो भाई ये क्वेश्चन मैंने नाइन्थ क्लास के एनसीईआरटी में पढ़ा था, मैं नाइन्थ क्लास के एनसीईआरटी पढ़ रहा था कि टिंचर आयोडीन क्या है भाई। आयोडीन को किस में करो? अल्कोहल में, जिसे हम दारू बोलते हैं। नहीं भाई, एथिल अल्कोहल, मैथिल अल्कोहल अलग अलग है, बहुत सारी हैं। तो बस alcoholic solution of I two, I two मतलब आयोडीन को अल्कोहल में मिला दो, आपकी टिंचर आयोडीन बन जाती है। अब देखो ये क्वेश्चन है, परमाणु का प्रथम प्रारूप किसने दिया? भाई सबसे पहला प्रारूप दिया था डाल्टन ने, लेकिन डाल्टन यहाँ ऑप्शन में है ही नहीं। तो डाल्टन के बाद दूसरा कौन आया था? टॉमसन, जिसे जे जे थॉमसन, जिसने इलेक्ट्रॉन को इन्वेंट किया था। तो सी ऑप्शन। अगर डाल्टन होता तो प्यारे बच्चों डाल्टन टिक मारते। तरबूज मॉडल पढ़ा है आपने, तो तरबूज वाटरमेलन मॉडल वो डाल्टन के बजाय थॉमसन ने दिया था। डाल्टन ने उसके बारे में उससे पहले कुछ बताया था, उन्होंने क्या बताया था, क्या बताया था उन्होंने? सबसे छोटा अणु परमाणु बताया था, सबसे छोटा कण किसी भी पदार्थ का। लेकिन आगे जाके हमें पता चला परमाणु भी खुद मौलिक कणों से मिलकर बना, इस वजह से डाल्टन को फेल कर दिया गया था। समझ गए स्टूडेंट्स, डाल्टन के मतलब मॉडल को। देखिए थोड़ी सी हाँ पिक्चर में क्लियरिटी नहीं है, ठीक है। अब मैं बोल दे रहा हूँ, सुन लीजिए। यो है अपवर्तन के नियम का प्रतिपादन। अपवर्तन मतलब लॉज ऑफ रिफ्रैक्शन। रिफ्रैक्शन क्या होता है? लाइट रे टकरा के एक मीडियम से दूसरे मीडियम में जाती है। पढ़ेंगे यूनिट लाइट वाली, हम टेंशन ना लो। तो इसमें सेकंड लॉ था कि sine I upon sine R, याद है? अगर नहीं याद तो याद करो, वन म्यू टू। इसे हम स्नेल्स का लॉ भी कहते थे, तो ये लो स्नेल्स नहीं दिया था, ये रहा स्नेल ऑप्शन डी। नहीं दिख रहा, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, कोई बात नहीं बच्चों। कार्बन परमाणु में मैथेन क्या होता है? सी एच फोर, इसमें क्या होता है? S P three. अब ये क्या है? ये संकरण है, जिसे इंग्लिश में हाइब्रिडाइजेशन बोलते हैं। इसकी भाई रामबाण ट्रिक है, सारे मेथड लॉजिक सब फेल हो जाते हैं संकरण हाइब्रिडाइजेशन निकालने पे। ऐसे रामबाण ट्रिक दूंगा, फेंक के मारोगे आंसर हाथ में, हैं, फेंक के ऐसे नहीं माननी, ठीक है। निम्नलिखित में से रेखीय अणु है। अभी दो मिनट पहले पढ़ा था ना, सी ओ टू कैसे है, दो ओ इधर दो ओ इधर, एक लाइन में रहते हैं रेखा की तरीके से, लाइन की तरीके से, तो लीनियर मॉलिक्यूल। देखो सी आ गया, देखो क्या गजब है, पहले से जुड़ा हुआ इधर आ गया। अब देखो थोड़ा सा इधर की साइड आ जाओ। वन के जी वेट होता है, वन के जी वेट, एक किलोग्राम वेट, भाई एक किलोग्राम वेट किसके बराबर होता है? इसे न्यूटन में बदलना है तो ग्रेविटी हटानी पड़ेगी। ग्रेविटी कितनी होती है? 9.8, तो इसमें 9.8 की मल्टीप्लाई करनी पड़ेगी। एक की 9.8 में मल्टीप्लाई करोगे तो 9.8 ही आ जाएगा। तो इसका आंसर ये रहा, 9.8 न्यूटन होगा। एक ऐसा धातु जिसमें लोहा भी तैर सकता है, आपको पता है, इकलौता मरकरी पारा। ये हम नाइन्थ क्लास में पढ़े थे सारे क्वेश्चन। अभी तक मैं तुम्हें रियली बताऊं, ट्वेल्थ लेवल का केवल ये आया था हाइब्रिडाइजेशन केमिस्ट्री का, अभी तो कोई खतरनाक क्वेश्चन आया नहीं था, ठीक है। अब देखो इसमें बहुत कन्फ्यूजन होता है, आंसर ढक लेता हूँ। पृथ्वी की सतह पर सर्वाधिक उपलब्ध तत्व silicon, aluminium, oxygen, iron. Video pause करके कमेंट बॉक्स में आंसर दें और फिर आंसर मैच करें। देखो प्यारे बच्चों, हम सोच भी नहीं सकते, इसका सबसे अच्छा आंसर ऑक्सीजन होगा। अब आप कहोगे भैया ऑक्सीजन कैसे? देखो ये लिखे भी हुए हैं, ऑक्सीजन, सिलिकॉन, एल्यूमिनियम। इसे याद करो, इसे याद करो। ओ सियाल, ओ सियाल फेंके मत, ओ सियाल फेंके मत, ओ सियाल फेंके मत, बस इतना याद है। यानी कि क्रम है। अब ऑक्सीजन कैसे यार, पानी मौजूद है, जहाँ पानी है ऑक्सीजन सबसे ज़्यादा होगा, सत्तर परसेंट हिस्से पे पानी है, समझिए। एफ उपसेल में इलेक्ट्रॉनों की संख्या सबको पता है, सबको पता है कितने होते हैं एस में तो एक बनता है तो दो इलेक्ट्रॉन होंगे। पी में कितने होते हैं? तीन बनते हैं, तो दो इसमें, दो इसमें, दो इसमें, तो छः। डी में कितने बनते हैं? ये पाँच बनते हैं, तो दस इलेक्ट्रॉन। एफ में ये सात बनते हैं खाने, जिन्हें ऑर्बिटल बोलते हैं। एक ऑर्बिटल में दो इलेक्ट्रॉन प्रेजेंट रहते हैं, तो चौदह इलेक्ट्रॉन। बताओ कोई दिक्कत? नो दिक्कत, बच्चों वाले क्वेश्चन है। अरे यार कोई भी बता देगा एक मीटर किसके तुल्य है, तो एक एंगस्ट्रोम में कितने मीटर होते हैं? टेन की पावर माइनस टेन मीटर। अब एक मीटर निकालना तो ये इधर डिवाइड में पहुंचेगा ना, टेन की पावर माइनस टेन ऊपर जाके प्लस में, तो टेन की पावर टेन एंगस्ट्रोम होते हैं। उल्टा कर दो ना, तो ये रहा टेन की पावर टेन एंगस्ट्रोम। बताओ कुछ घंटा भी नहीं आया यार इन्हों में। लोग बाप मुझे बच्चों ने भैया बस इस बार करा दो, कुछ भी करा दो। अबे मैं थोड़ी कराऊंगा, आप करोगे, आप लेवल देख सकते हो। अब ये है इफेक्टिव एटॉमिक नंबर। भाई देखो इसका निकालने का इतना बढ़िया कॉन्सेप्ट दूंगा, इतना बढ़िया कॉन्सेप्ट दूंगा, अभी इस पे स्टार बना रहा हूँ, ये ट्रिक है मेरे पास। अब आप कहोगे भैया देते क्यों नहीं, यार आप बच्चे तो जोड़ो, देंगे तो हम खुद, आप टेंशन ना लो, मैं सब करा दूंगा। सर्वाधिक वैद्युत तत्व की बाह्यतम इलेक्ट्रॉन वाले है यार, सबसे लास्ट में क्या पड़ता है? फुल कल बोरियत, फुल कल बोरियत, fluorine, chlorine, bromine, iodine, iodine, ये सब फुल कल बोरियत। तो सबसे ऊपर वाला फ्लोरीन क्या है? सबसे ज़्यादा वैद्युत ऋणात्मक है, और इसका क्या होता है? N S two N P five, यानी कि लास्ट में इसके एस टू और पी फाइव बचता है। कैसे भाई बताएंगे, घबराओ मत, ठीक, सब बताऊंगे। जब पानी जमता है तो उसके अणुओं के बीच की दूरी बढ़ती है। आपने देखा नहीं भाई, गिलास में आपने पा, पानी भर कर फ्रिज में जमने रखते हो तो पानी क्या होता है, जमने के बाद गिलास से बर्फ़ थोड़ी ऊपर उठ जाती है, तो यानी कि दूरी बढ़ गई, जब ही तो दूरी हुआ। और ये भी ध्यान रखना भाई, पानी का अधिकतम घनत्व तो चार डिग्री सेल्सियस पे होता है, जीरो पे भी नहीं होता, चार डिग्री सेल्सियस पे, ठीक है। नाइट्रोजन अणु में है, नाइट्रोजन अणु में है भाई, इन्हीं कुछ बच्चों को इसमें दिक्कत होती है, पाई बॉन्ड सिग्मा बॉन्ड। अरे कॉन्सेप्ट बेमिसाल है केमिस्ट्री के सिग्मा पाई बॉन्ड के मेरे पास। एन टू में एक सिग्मा तथा दो पाई होते हैं। अब ये मेरे याद नहीं रहते, मैं ट्रिक लगाता हूँ भाई, कॉन्सेप्ट लगाता हूँ। अब आप सोच रहे होंगे भैया कॉन्सेप्ट कैसे लगाते हो, बता दूंगा तरीका, हाइब्रिडाइजेशन का एक तरीका बताऊंगा तुम्हें, सारे उससे आप सारी चीज़ें निकाल सकते हो, ठीक है। अब सारी चीज़ें कैसे वे सब मैं बताऊंगा। अब देखो जैसे ये है भाई, ये याद करने की चीज़ है, रिएक्शन पे मैं ज़्यादा फोकस नहीं, रिएक्शन बहुत कम पूछी जाती है, बस एसीटोन को ब्लीचिंग पाउडर के साथ मिला दोगे तो भाई क्लोरोफॉर्म बनता है। काफ़ी बार पूछा गया है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Acetone plus bleaching powder is equals to chloroform, ठीक। कोई भी रिएक्शन ये दी हुई है, अब इतनी खतरनाक रिएक्शन रखने से याद है मैंने, आप केमिस्ट्री को पसंद करते हो, मेरी पसंदीदा सब्जेक्ट फिजिक्स है, इसी वजह से चैनल का नाम भी Physics Guru रखा है। आप रिएक्शन याद रख सकते हो तो अच्छी बात है। मैं भाई रिएक्शन याद ना रख के मैं क्या याद रखता हूँ, acetone plus bleaching powder is equals to chloroform, मैं इस तरीके से याद रखता हूँ, बाकी आपकी मर्जी है। दूसरा ये फिजिक्स का क्वेश्चन है, प्लांक की परिकल्पना के अनुसार E equals to H nu. आपको पता है एनर्जी किसके रूप में चलती है, पैकेट्स के रूप में, क्वांटा। और एक हर एक को हम क्या बोलते हैं, क्वांटा बोलते हैं। याद आया कुछ हल्का माड़ा थोड़ा बहुत? एनर्जी पैकेट्स के रूप में चलती है, ये नहीं रहा, ये असंतत ई एच न्यू के पूर्ण गुणांक के रूप में। The slope of चाल समय, चाल समय, चाल समय, भाई एक्सीलरेशन नहीं होता क्या? त्वरण, त्वरण क्या होता है, वेग परिवर्तन बटे समय। तो ऊपर चाल और नीचे समय किसमें आती है, त्वरण में ही तो आती है। नहीं याद तो भाई आपने ये इक्वेशन नहीं पढ़ी, ये u plus का इधर आके माइनस का is equals to A T, A multiply में इधर डिवाइड में v minus u upon A equals to T. तो ऊपर वेग परिवर्तन, अगर मुझे त्वरण निकालना है इधर ए रखो, इसे इधर टी लिया, त्वरण मतलब एक्सीलरेशन होता है भाई। मुझे हालाँकि देखो बहुत दिक्कत होती है हिंदी में, पर मैं कोशिश कर रहा हूँ। अल्फा कण का आवेश प्रोटॉन के आवेश का होता है, अल्फा कण का आवेश प्रोटॉन के आवेश का होता है। भाई अल्फा कण क्या होता है, हीलियम का टू एच ई फोर, इसमें दो प्रोटॉन होते हैं, तो चार्ज भी कितना हो जाएगा, दो गुना। बेसिक सी चीज़ है, जितना ही एटॉमिक नंबर होता है उतने प्रोटॉन्स होते हैं, उतने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। भाई आगे की मैं कराऊँगा, देख के आपका इस वीडियो पर रिस्पॉन्स, आप ये चाहते हो तो मैं यही कैरी ऑन करूँगा, ठीक भाई। वीडियो शेयर करो और ज़्यादा से ज़्यादा बंदे लगाओ। आपकी लाइव क्लास की टाइमिंग 5:30 होती है, आज मैंने 5:30 पी एम मैंने ये ना लेके मैंने इस तरीके से एक पेपर करा के दिखाया आपका कॉन्फिडेंस लेवल। आगे तक 125 क्वेश्चंस आते हैं, इसमें सारे कराऊँगा धीरे धीरे। पहले आप औकात देख लो, पेपर की औकात क्या है। आप घबराते रहते हो भैया ये, भैया नू, भैया ऐसा, मैं कुछ नहीं यार, सब कर लोगे आप, ठीक है। Good luck, all the best, take care, be happy.